सब्जक साइन्स, क्लास फोर्थ, चेप्टर टैन, मैटर एंड इट्स स्टैट्स, चेप्टर टैन की एक्सरसाइस जो है, वो समझ लेते हैं, फर्स्ट, राइट, ठ्रू और फॉल्स, उसमें फर्स्ट, औल सॉलिट्स, कैन बी कंप्रेस्ड, औल सॉलिट्स, जितनी भी सॉलिट्स, जो होती है, उसको क्या हम कंप्रेस्ड कर सकते हैं, उसको क्या हम संकुचित कर सकते हैं, उसको क्या हम दबा सकते हैं, नो, फॉल्स, जै Second, gases spread out and occupy all the space they get. Gase जो है, वो spread out, वो फेलती है. And, सभी जगह को वो क्या करती है, feel करती है, उसको भगती है. So, yes, true. Third, liquids do not have a fixed shape or volume. Liquids, things जो होती है, उसका कोई fixed shape नहीं होता है. उसका volume जो है, उसकी मात्रा जो है, वो भी fixed नहीं होती है. यहाँ पर आएगा false. Liquid things जो होती है, उसका shape जो है, वो fixed नहीं होता है. लेकिन उसका volume जो है, उसकी मात्रा जो है, वो fixed होती है. जैसे कि one little, हमने एक example लिया था, कि one little bottle में juice जो है, उसको हम glasses में डालेंगे वो juice को, तो वो उसका volume जो है, वो one little ही रहेगा. यहाँ पर यह कहा है, कि उसका volume जो है, वो भी fixed नहीं है. Liquid things जो होती है, उसका volume जो है, वो fixed होता है. इसलिए, क्या आएगा? False. 4. Water our parats without being heated. Our parats means looked हो जाना, सुक जाना, उड़ जाना. Water जो है, उसको बिना गर्म किये, वो looked हो जाता है, वो उड़ जाता है, तो yes, आप लोग एक मटके में पानी को भर के, सूरज की रोसनी में, means, धूप में आप पानी के मटके को रख देना, फिर आप थोड़े दिन के बाद देखना, तो मटका जो होगा, वो खाली हो गया होगा. Means, पानी जो है, वो क्या हो गया? सुक गया. 5. Dew, Fog, Mist and Cloud are example of condensation in nature. 6. Dew, Fog, Mist and Clouds जो है, वो प्रकुरूटी में क्या संखनन के उदाहरन है? तो yes. 6. Next, choose the correct option. आप लोगों को जो right तीन ओप्सन दिये है, उसमें जो right answer है, उसमें क्या करना है? टिक करना है. 1. The changing of a liquid into its vapor is called? लिक्विट जो है, वो वेपर में change जो होता है, जो बदरता है, उसको क्या कहां जाता है? तो क्या कहां जाता है? इवापरेशन. 2. The changing of a vapor into a liquid is called? वेपर का जब लिक्विट में changing होता है, वेपर जब लिक्विट में change होती है, तो उसको क्या कहां जाता है? तो कंडेंसेशन. 3. Gases have? गैस जो है, no fixed shape or volume. उसका कोई fixed shape भी नहीं है और उसका volume भी fixed नहीं है. 4. Which of these is not an example of condensation in nature? नेचर में एक इसमें से कौन सा condensation का example नहीं है, तो snow. 5. Which of these can be compressed? इसमें से कौन सी things जो है, वो चीज है जिसको compressed किया जा सकता है? तो answer आएगा gases. 6. Next, answer this. First, what do we know? What is matter and what is not matter? हमें किसे पता चलेगा कि matter क्या है और matter क्या नहीं है? तो answer आएगा, Anything made of matter occupies, tax up, space and has weight. Anything made of matter, matter से बनी कोई भी चीज, जो जगह लेती है और जिसका weight होता है, वजल होता है, उसको क्या कहां जाता है? matter कहां जाता है? Second, name two things that are not matter. दो things के name लिखने है, जो matter नहीं है. तो answer आएगा, light, sound. ये दो चीज ऐसी है, जिसका कोई weight नहीं है और ये जगह भी नहीं गेती है. third, what are the three states of matter? matter के three states जो है, वो लिखने हैं, तो three states कोन से हैं? तो solid, liquid and gaseous. fourth, name one characteristic of solids that is useful to use. solid की एक विसेस्ता का नाम, जो हमारे लिए क्या है, वो useful है, उप्योगी है. तो answer आएगा, solids are hard and keep their shape, so we use them to make things. solids जो है, वो क्या होते हैं? हाड होते हैं, और वो अपना shape बनाए रखते हैं. इसलिए हम उनका उप्योग, things, चीजों को बनाने के लिए करते हैं. What are fluids? तो answer आएगा, things that do not have a fixed shape and can flow are called fluids. जिस चीजों का कोई fixed shape नहीं होता है, और वो flow हो सकता है, मिन्स वो बहुत सकता है, उसको क्या कहां जाता है, fluids कहां जाता है. यहां हमारी chapter 10 की exercise जो है, वो पूरी होती है.